आज बनाया मैंने rajashthan special rasajkikadhi, बहुत टेस्टी लगती है, ट्राई ज़रूर करना। तो बने रहिए मेरे साथ। सबसे पहले आपको एक बोल लेना है और उसमें आपको बेसन ले लेना है। बेसन सिर्फ मैंने तीन चम्मच लिया है। उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको नमक डालना है, आधा चम्मच हल्दी, थोड़ी सी एक पिंच लाल मिर्च और साथ में थोड़ी सी अजवाइन। अगर अजवाइन का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप जीरा भी डाल सकते हो। वैसे बेसन के साथ अजवाइन का फ्लेवर ही ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और अच्छे से घोल तैयार कर लेना है, पहले लम्स ना रहें। उसके बाद आप सात से आठ गुना ज़्यादा पानी डाल देना जितना बेसन डाला है। अच्छे से घोल तैयार कर लेना है। फिर कढ़ाई या पैन को करना है थोड़ा सा गर्म और उसमें घोल को डाल देना है। कंटिन्यूअसली आपको चलाते रहना है ताकि तली में ना लगे, क्योंकि बेसन बहुत जल्दी तली में बैठ जाता है और लग जाता है। तो थोड़ा सा पानी और डाला मैंने जितना भी उसमें बोल में बचा था, और कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है। इस तरीके से गाढ़ा होने लगेगा। जैसे ही बिल्कुल कंसिस्टेंसी गाढ़ी टाइप से होने लगेगी इस तरीके की, हम गैस को बंद कर देंगे और एक फ्लैट प्लेट लेंगे या तो स्क्वायर शेप में प्लेट लेना, क्योंकि बेसन को ठंडा होने के बाद हम उसके रसाज काटेंगे तो उसके लिए वो लंबे लंबे शेप वाले ही अच्छे लगते हैं। इस तरीके से बेसन को रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने और सेट होने के लिए। फिर आपको उसी बोल में बेसन लेना है तीन से चार चम्मच, और ये घर की खट्टी दही जमी हुई है, क्योंकि मुझे खट्टी कढ़ी पसंद है इसलिए मैं खट्टा दही यूज़ करती हूँ, एकदम ताज़ा खट्टा दही। और ना उसमें पानी डाल देना, जितना आप बेसन लोगे उससे आठ से दस गुना ज़्यादा आपको पानी डाल देना है। अच्छे से मिक्स करना है। छाछ की भी आप बना सकते हो, मठा या छाछ जो भी बोलते हैं, मही बोलते हैं। अगर आपके पास दही की जगह मही हो तो उसकी भी बना सकते हैं। इसमें आपको नमक मिला देना है, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें भी लम्स बिल्कुल नहीं रहने चाहिए बेसन के। अच्छे से घोल बना के दस पंद्रह मिनट के लिए इसको रख देंगे साइड में। अब हम बेसन की रसाज चेक कर लेते हैं। हमारा जो बेसन है वो एकदम से सूख गया है और इस तरीके से आपको लंबे लंबे शेप में काट के और निकाल लेना है। आप मोटा पतला जैसा भी आपको पसंद हो आप काट सकते हो। ये कढ़ी बहुत टेस्टी लगती है और थोड़ी सी मेहनत लगती है बट टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके से हमारे रसाज बनके तैयार हो जाएँगे। इनको हम एक अलग से प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि मैंने पहली बार ये बनाई है कढ़ी इस टाइप की, मुझे पता नहीं था। तो पहला जो मैंने घना बनाया, मतलब पहली बार जो तला, वो बिगड़ गया था क्योंकि वो अच्छे से सूखे नहीं थे। फिर मैंने पंखे की हवा में रखा, दोनों साइड ना जो बेसन का रसाज है वो अच्छे से सूख जाना चाहिए। उसके बाद इस तरीके से आपको तलना है। पहले मैंने एक ट्रायल किया था, उसके बाद आपको इस तरीके से डालते जाना है और आप ना इनको अपने पसंद के साइज़ या शेप में काट सकते हो, जैसा भी आपको ठीक लगे। इस तरीके से सेक के और तैयार हो जाएँगे। दोनों साइड अलट पलट करके हम सेक देंगे। उसके बाद फिर से उसी कढ़ाई में सरसों का दो चम्मच तेल डालना, गरम करना। जैसे ही धुआँ निकलने लगे, आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच राई डाल के अच्छे से भूनेंगे। फिर लाल हरी मिर्च डाल देंगे क्योंकि मुझे तीखा पसंद है। अगर आपको तीखा नहीं पसंद तो आप थोड़ा कम कर सकते हो मिर्च। कड़ी पत्ता डाल देंगे और हम इसको अच्छे से भून लेंगे पहले। उसके बाद हमने जो घोल तैयार करके रखा था उसको इसमें डाल देंगे और साथ में ही उसी कटोरे में थोड़ा सा पानी लेके डाल देंगे और कंटिन्यूसली इसको चलाते रहना है। तली में कढ़ी बिल्कुल नहीं लगनी चाहिए। कोशिश करा करो कि कढ़ी बनाओ तो मोटे तले की कढ़ाई या मोटे तले का बर्तन लो, उसमें कढ़ी बहुत अच्छी बनती है। खासकर लोहे की कढ़ाई की कढ़ी की बहुत बात अलग होती है। इस तरीके से रसाज बन के हमारे तैयार हुए थे। कढ़ी में जब उबाल आ जाएगा तो आपको फिर से दोबारा तिबारा चलाते रहना है और इस तरीके से ऊपर ना मलाई टाइप की जमने लगेगी, मतलब हमारी कढ़ी पक चुकी है। अब हम इसमें अपने रसाज जो रेडी करके रखे थे उनको डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इनको दोबारा से पका लेंगे। ये कढ़ी चावल रोटी किसी के साथ भी खाओ बहुत टेस्टी लगती है, पराठे के साथ भी। अब ऊपर से डाल दीजिएगा खूब सारा हरा धनिया, चाहो तो एक तड़का लगा देना, अदरवाइज़ ऐसे ही इंजॉय करो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।